दोस्तों, वैसे तो हमें नाइट स्काई में 88 कंस्टलेशंस दिखाई देते, पर विंटर सीजन का एक फेमस कॉन्स्टेलेशन है जिसे द Orion constellation कहा जाता है। मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आप एक एस्ट्रोनॉमी लवर हो तो आपने Orion constellation को तो ज़रूर से देखा होगा। वैसे तो Orion 19 स्टार से बना हुआ है, जिनमें से 7 सबसे ब्राइटेस्ट स्टार है। आपने Orion को ऑब्जर्व किया है तो Orion के ये तीन एक रो में रहने वाले इन तीन तारों को तो आपने ज़रूर से देखा होगा। आज की वीडियो में जानेंगे हम यही तीन तारों के बारे में। दोस्तों, ये तीन तारे मिलकर ओरायन्स बेल्ट को फॉर्म करते हैं। इन तीन तारों का नाम है ज़ेटा, जिसे एलनीटक भी कहा जाता है, इप्सिलॉन जिसे एलनिनम भी कहा जाता है, और डेल्टा जिसे मिंटका भी कहा जाता है। दोस्तों, एलनीटक तारा हमसे 1262 लाइट ईयर्स दूर है और ये एक ट्रिपल स्टार सिस्टम है, यानी कि ये सिर्फ एक अकेला तारा ही नहीं, ये पूरे तीन तारे हैं। उनके तीन तारों का नाम है alnitak A A, alnitak A B और अल्निटक बी। अब बात करते हैं alnilam तारे के बारे में। दोस्तों, alnilam तारा हमसे 1344 लाइट ईयर्स दूर है और ये एक लार्ज ब्लू सुपर जाइंट तारा है और ये तारा हमारे सूरज से 30 गुना ज़्यादा बड़ा है। ये स्टार 5.7 मिलियन ईयर्स ओल्ड है। दोस्तों, अब बात करते हैं आखिरी तारे मिंटका के बारे में। दोस्तों, मिंटका एक मल्टीपल स्टार सिस्टम है, मतलब इसके साथ कई सारे तारे हैं और ये तारा अंदाजे से हमारे सूरज से 16 गुना ज़्यादा बड़ा हो सकता है। दोस्तों, ये तीन तारे मिलकर Orion के Orion बेल्ट को फॉर्म करते हैं। दोस्तों, Orion का नाम एक ग्रीक माइथोलॉजिकल हंटर से लिया गया है, क्योंकि Orion को देखने से भी वो एक हंटर जैसा शेप करता है। दोस्तों, जैसा कि मैंने कहा था कि Orion में 7 मेन ब्राइटेस्ट स्टार है, जिनमें से सबसे ब्राइटेस्ट स्टार है रीगल, वो हमसे तकरीबन 860 लाइट ईयर्स ही दूर है। दोस्तों, मैं आपको ये भी बता दूं कि आप सबने Betelgeuse star का नाम तो ज़रूर से सुना होगा। Betelgeuse star भी orion constellation का एक हिस्सा है। एक क्लियर नाइट स्काई में आप Orion को अच्छे से ऑब्जर्व करते हो तो आपको ज़रूर से Orion के एक स्टार येलोइश कलर का दिखाई देगा, तो वो है Betelgeuse. जैसा कि आप सबको पता ही है कि Betelgeuse अपने आखिरी के स्टेजेस में है, इसीलिए उसका कलर येलोइश हो गया है। तो आशा करते हैं कि आपको आज की ये जानकारी पसंद आई होगी। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं Unseen इज्जत लेता हूं आपसे, मिलता हूं एक नए वीडियो के साथ।